नमस्कार दोस्तों, Electric Vehicle India में आपका स्वागत है। मैं हूं अजीत और आज हम बात करेंगे एक ऐसे electric scooter के बारे में जो सिर्फ तीन घंटे में चार्ज हो जाती है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज करने में काफ़ी समय लगता है। अगर आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल कम समय में अगर चार्ज हो जाए तो आपके लिए काफ़ी सहूलियत होगी। इसी को देखते हुए Okinawa ने अपनी नई electric scooter पेश की है, जिसे आप महज सिर्फ तीन घंटे में फुल चार्ज कर सकते हैं। और इस स्कूटर की ड्राइविंग रेंज काफ़ी अच्छी है, जिसे आप एक बार चार्ज करके 110 किलोमीटर तक चला सकते हैं। तो आइए इसी electric scooter के बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों, भारत में इलेक्ट्रिक वाहन को खरीदने से पहले लोग उसकी चार्जिंग को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं, लेकिन हाल ही में गुड़गांव स्थित इलेक्ट्रिक वाहन निर्माता कंपनी Okinawa ने अपनी Okinawa Praise Pro electric scooter के साथ इस मुद्दे को हल करने की कोशिश की है। कंपनी का दावा है कि यह electric scooter केवल तीन घंटे की चार्जिंग में 110 किलोमीटर की दूरी करने में सक्षम है। Okinawa प्रेसो प्रो में एक दशमलव zero kilowatt B L D C waterproof electric motor दी गई है, जो 2.5 किलोवाट की पीक पावर का उत्पादन करने में सक्षम है। Okinawa प्रेसी प्रो में 2 किलोवाट की detachable lithium ion battery pack का प्रयोग किया गया है, जिसे हम अपने स्मार्टफोन को चार्ज करने के जैसे किसी भी 5 एम्पियर प्लग के माध्यम से चार्ज कर सकते हैं। बता दें, इस बैटरी पैक को पूरी तरह से चार्ज करने में सिर्फ तीन घंटे का समय लगेगा। चूँकि यह बैटरी डिटेचेबल है तो इसलिए इसे ज़रूरत पड़ने पर पूरी तरह से चार्ज की गई यूनिट के साथ स्वैप भी किया जा सकता है। Okinawa प्रेसो प्रो एक बार चार्ज करने में 100 से 110 किलोमीटर तक की रेंज देने में सक्षम है। वहीं इसकी टॉप स्पीड 70 किलोमीटर घंटा से अधिक की है। एक अच्छी ड्राइविंग रेंज प्रदान करने के अलावा Okinawa प्रेसो प्रो में एक आकर्षक डिज़ाइन भी दिया गया है। यह एक स्टाइलिश एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प और एलईडी डीआरएल के साथ आती है। इसके रियर में डिफॉगर के साथ एलईडी टेल लैम्प भी मिलते हैं। फीचर्स की बात करें तो इसमें aluminium alloy wheel, digital speedometer, बिना चाबी के एंट्री, यूएसबी चार्जिंग सॉकेट, सात लीटर का under seat storage, thief alarm, find my scooter function आदि दिए गए हैं। वहीं इस स्कूटर की अगर हम प्राइस की बात करें तो इस स्कूटर की एक शोरूम कीमत उनासी हज़ार दो सौ सतहत्तर रुपये रखी गई है।
इस स्कूटर को तीन रंगों में पेश किया गया है, जिसमें glossy red black, glossy spark black और ग्लॉसी ब्लू ब्लैक दिए गए हैं। और इस electric scooter के बैटरी और इलेक्ट्रिक मोटर पर तीन साल की वारंटी भी आती है। दोस्तों, हालांकि यह electric scooter काफ़ी अच्छे प्राइस रेंज में पेश की गई है, साथ ही साथ इस स्कूटर की ड्राइविंग रेंज काफ़ी अच्छी होने की वजह से यह स्कूटर भारतीय बाज़ार में धूम मचा सकती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले समय में हमेशा आपको नई नई वीडियो मिलती रहे।